नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंपोडेंट टॉपिक पे डिसकस्न करने जा रहे हैं आरो का फूल डिटेल वीडियो इस टॉपिक में मैं सब्मिट किया हूँ तो दोस्तों आप से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर बहुच करें इससे आपका फायदा होगा फायदा ये होगा कि दूसरा वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आरो टॉपिक के उपर जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिसकर्शन जो करने वाले हैं, सबसे फ़हला डिसकर्शन होगा, कि हम आरो को माइक्रोन में ही क्यों मेजर करते हैं, एमे में क्यों नहीं करते हैं, फ़हला, दूसरा, फिल्टर साइज का बात करेंगे, किसरा, फिल्टर कौन-कौ कुन से लगते हैं किस अधार पे हम आरो में मैंवरन सेट करते हैं चौथा मैंवरन का कॉर साइज क्या होता है इस टाइप के नॉलेजवल वीडियो आज के इस ट्रॉपिक में हम भर भरके दिये हुए है तो दोस्तों अगर आप वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक कर तोम दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि एसी इनफोर्मेटीव वीडियो और भी दोस्तों चलिए ध्या करते हुए हम वीडियो को करते हैं शुरूर तोच जाल लेते हैं हम सबसे पहले अंद हर वीडियो में मैं लोग में ना देता हूं आप लोग मिस्स मत करना क्योंकि पुश्चन में एक्जाम में यह सवाल कर सकता है आरो का फूल फर्म दोस्तों होता है है reverse osmosis इसका फूल डीटेल वीडियो एक टाइप का इसका परिश्य है मैं पिछले वीडियो में दिया हूं कि कहां से उत्पत्ती हुई किसने बनाया क्या किया नहीं किया सब मैं इससे पिछले वीडियो में दिया हूं अगर नहीं देखें आप लोग तो जाके देख सकते हैं तो इसका अरो का फूल फॉर्म होता है reverse osmosis और यह काम कैसे करता है थोड़ा यह भी जान लेते हैं दोस्तों तो यह जो देख रहे हैं आप स्क्रीन पे यह एक मैंवरन फिल्टर है मैंवरन फिल्टर का पीला वाला भाग जो दिख रहा है उससे वाटर का एक्जिट होता है समझें यह जो पीला वाला भाग देख रहे हैं दोस्तों मैंवरन का यह साइड का जहां पे अहड़े तीर का निसान लगा हुआ है वहां से वाटर का इंडरी होता है और बीच वाला जो छोटा सा पाइप दिख रहा है वह फिल्टर का है मतलब उपर से पानी का जब इसके लिए इसको हम रिवर्स ऑसोमोसिस बोलते हैं उल्टा इसका मैगनिफाई होता है इसके लिए इसको हम रिवर्स ऑसोमोसिस बोला जाता है अब चल लेते हैं दोस्तों कि एक और बड़ी कोश्चन है हमारे पास कि आरो में माइक्रोन में ही क्यों साइज लिया जाता है माइक्रोन में ही मेजर क्यूं करते है एक हजा सॉरी एक micron is equal to 0.001 mm होता है और 1 mm is equal to 1000 micron होता है आपको confirm हो गया हूं मैं इस्क्रीम के सो कर देता हूं कभी कभी इस टाइप का भी कोश्चन आ जाता है तो इसको भी देख लेना दोस्तों अभी चलते हैं दोस्तों इसके लिए आपको basic जानना पड़ेगा कि Memorand का Basic क्या होता है और कितने टाइप का Memorand होता है पहले चलिए देख लेते हैं basic दोस्तों जब हम Memorand की बात करते हैं तो Memorand का selection आरो में जब करते तो उस समय हम raw water का TDS के आधार पे हम आरो मेमरन का सेलेक्शन करते हैं इसमें हमारा तीन टाइप का मेमरन आता है पहला है LPE low pressure element membrane दूसरा है BWE यानि practice water element और तिसरा है SWE यानि she water element दोस्तों अब इसमें हम एक एक करके जान लेते हैं जैसे low pressure element जो है low pressure element का 1000 TDS तक का अगर raw water में 1000 TDS है तो यह हम इसका selection करते हैं एक नमबर वाला जो है LPE इसका selection करते हैं इसका हम 10 kg pressure इसके उपर दे सकते हैं दूसरा है BWE BWE मतलब practice water element इसका जो है 1000 से 5000 TDS तक का purify कर सकता है यह और इसका 10 से 20 kg pressure element pressure हम रखते हैं इसमें और तिसरा है SWE sea water element जैसा कि आप नाम से ही जानते हैं कि sea water element यानि समुंदर के पानी को purify करने वाला element तो इस element यानि इस membrane को समुंदर के पानी को purify करने के लिए यूज़ किया जाता है इसका 5000 above 5000 से उपड़ का TDS तो इस element का यूज़ किया जाता है समझगे दोस्तों मुझे आसा है कि आपको यह concept समझ में आगया होगा अभी चलते हैं next concept के उपर आए अब हम बात कर लेते हैं type of membrane filter की जिया इसमें four types के होते हैं आए जानते हैं कौन कौन से होते हैं सबके details बताऊंगा सबके size बताऊंगा वीडियो ज़रूर थोड़ी लंबी हो रही है लेकिन आप से फिर में request करूंगा कि आप सांती से देखो वीडियो आपको समपूर्न ज्यान मिल जाएगा यहीं पे आज आज छोड़ फिल्टर और चौथा है आरो एनी reverse osmosis filter अब इन सबका detail मैं आप लोगों को बताता हूं आए जानते हैं सबसे पहले माइक्रों फिल्टर दोस्तों माइक्रों फिल्टर का साइज जो होता है 0.1 माइक्रों का होता है फिल्टर का साइज होल का साइज और यह जो है suspended solid और बैक्टेरिया जो बैक्टेरिया को ही रोक पाता है जिस बैक्टेरिया का साइज होता है 0.4 से 1 माइक्रों तक का इसको रोक सकता है यह जो है दोस्तों माइक्रों फिल्टर यह समझ लिजिए कि इसका जो साइज है इससे अगर छोटा कोई भी suspended solid हो चाहे बैक्टेरिया हो इस होल से छोटा अगर रहेगा तो पानी के साथ पास हो जाएगा उसको फिल्ट्राइजेशन नहीं कर पाएगा सिधा सिधा फंडा है इसका नेक्स्ट घुल्टर छे लेते हैं हम sponsors याने अल्ट्रास दोस्तों अल्ट्राफ फिल्ट्रेशन में इसका साइज जो होता है 0.01 माइक्रों का साइज इसका होता है और यह फिल्ट्र जो है Somicorte Romeo बैक्टेरिया और वाहरेस को रोक-ढ़ाम करती है इसके आगे भी देख लेते हैं दोस्तों हमारा अगला है दोस्तों यानि नैनो फिल्ट्राइजेशन्स दोस्तों नैनो फिल्टर में नैनो फिल्टर की साइच की बात करें तो यह 0.001 माइक्रून का होता है यह दोस्तों सस्पेंड़ सॉलिड बैक्टेरिया वायरेस और केल्सियम और मैगनेसियम का सॉल्ट को रिमूब करता है अगला है मेरा आरो एफ मतलब प्रिवार्स असमसिस फिल्ट्राइजेशन जी हाँ दोस्तों चलिए मैं इसका सबसे पहले आपको साइच बता देता हूं इसका साइच स्वान पॉआब दौस्तों कि पानी के अलावा सו कुछ निकली नहीं सबता है इतना है इसका साइच होता है जीरो पॉइंट रवां सेज रॉप वां जीरो पॉइंट रॉन माइक्ट रस साइच होता है आप यह किस-किस को रूपता है सीधा सबस मज़ लिए केलसी मेडेश साल्ट को रोगता है , कि आपका सस्पेंटेट बैक्टेडिया को रोगता है वाहिरिस को रोगता है यह सब कुछ रोग देता है इतना छोटा बता तो राम न कि स्रिफ वाटर ही पास हो सकता है इसके लिए पहले मैं बोला था कि TDS के according RO का selection होता है कि कौन सा RO हमको select करना है अपने RO के लिए इसका selection हम raw water के TDS से करते हैं उमीद है मेरे को आपको आज का ये topic समझ में आ गया होगा फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप comment के माध्यम से पूछ शकते हैं और लास्ट में एक बार और बूलना चाहूंगा मेरे दोस्त कि अगर आप वीडियो पे नए आये हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना हो वीडियो को लाइक कर देना इसके अलाबा अगर मन में कोई query जो question हो तो comment के माध्यम से आप सवाल जवाब कर सकते हो हमारा दरवार आपके लिए हमेशा खाली है दोस्त दरवाजा खूला है दोस्त एक पर comment करो जवाब जरूर मिलेगा चलो दोस्तो इसी के साथ वीडियो लंबी हो गई है अम अपना discussion यहीं पे बिढाम देते हैं वीडियो अगर यहां तक आपने दिखा है तो आपको तहे दिल से बहुत बहुत तहे दिल से श्रागत करता हूँ धन्यवाद दोस्तो